नमस्कार स्वागत है आपका प्रबल अक्याडमी के दिन्यूज व्यू कारक्रम में जहां मैं यानी प्रग्यावत सिल कराऊंगे आपको रूबरू एक महत्वपूर्ण खबर से विस्तार में तो आईए शुरवात करते हैं हमारे आज के टॉपिक से जो की है बादलों का फट धर्मशाला कि नौर कश्मीर में अमरनाथ की गुफा के पास ये घटनाएं देखने को मिली हैं साल 2013 में आई के दारनात त्रासदी किसे याद नहीं होगी उसके पीछे के मुख्य वजह भी बादल फटना ही थी जिसमें हजारों लोग मारे गए थे भारत में मौनसून के द बादल फटने की घटना विज्ञान के विकास से पहले भी होती रही है पहले के जमाने में माना जाता था कि बादल किसी गुबारे की तरह होते हैं इनमें पानी भरा होता है जहां बारिश होती है इनमें से धीरे धीरे पानी बरसता है जब बादल फटता है तो गुबारे की तरह फट जाता है और बहुत सारा पानी एक साथ जमीन पर गिर जाता है लेकिन विज्ञान के विकसित होने के साथ ही पतचला की बादल गुबारे क जैसे नहीं होते ये भाप के बने होते हैं इन में मौजूद नमी एकटा होकर बूंदों का रूप ले लेती है जो बारिश के रूप में जमीन पर गिरती है बादलों को लेकर इंसानी धारना तो बदल गई लेकिन शब नहीं बदला और इसे आज भी बादल फटना ही कहा जा 4.9 इंच प्रतिघंटे की रफतार से बारिश परे तो इसे बादल फटना कहा जाता है ऐसी परिस्थिती में बूंदों का आकार भी सामाने से बड़ा होता है इसकी वज़य होती है औरोग्राफिक लिफ्ट यही वज़य है कि बादल फटने की घटनाएं अकसर पहारों पर होती है पहार की तलहटी में मौझूद गर्म हवा पहारों से टकरा कर उपर उठने लगती है जब यह गर्म हवा उपर मौझूद बादलों से टकराती है बादलों में मौझूद पानी के अनुओं के बीच लगने वाला अंतर आन्विक बल कमजोर हो जाता है इस वज़य से पानी की बूंदे भी हवा के साथ उपर उठने लगती है यह बूंदे आपस में मिलकर बड़ी बूंदों में बदल जाती है यह संहनित तो हो जाती है लेकिन एलेक्ट्रो बलों के चलते यह बादलों से बाहर नहीं निकल पाती ज्यादा नमी वाले ऐसे बहुत सारे बादल एक साथ इकटा हो जाते हैं आईए चांदे हैं कि बादल फटना वर्षा से भिन कैसे है वर्षा बादलों से गिरने वाला संखनित जल है जबकि बादल फटना अचानक भारी वर्षा का हूना है प्रती घंटे 100 mm से अधिक वर्षा को बादल फटने के रूप में वर्गी कृत किया गया है। बादल फटना एक प्राकृतिक घटना है लेकिन यह अप्रत्याशत रूप से और अचानक घटित होती है। तो क्या यह केवल पहाडों पर होती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जादा नमी वाले बादल वहाँ एकट्टा होते गए और बहुत मात्रा में बारिश एक साथ हो गई। 2013 में हुई केदारना त्रासदी के पीछे भी वजह बादल फटना ही था। यह सब जलवायू परवर्तन का प्रभाव है। कई अध्ययनों से पता चला है कि जलवायू संभावना है कि आगामी पांच वर्शों में वार्शिक औसत वैश्विक तापमान और स्थाई रूप से पूर्व और योगिक स्तर से एक दिशनलव पांच डिगरी सेल्शिस से उपर पहुंच जाएगा। तो क्या बादल फटने की घटना का पूर्वानुमान लगाया ज शक्ता होती है जो कि अपेक्षक्रत काफी महंगा है इसे भारी वर्शा की संभावना वाले शेत्रों में इसका पूर्वानुमान लगाया जा सकता है बादलों के पटने की घटना के अनुकूल शेत्रों और मौसम संबंधी स्थितियों की पहचान कर नुकसान से बचने की क कुछ उम्मीद जरूर है ऐसे ही अन्य महत्वण जानकारियों के साथ हाजर रहूंगी मैं हर बार आपके साथ आपको हमारा शो कैसा लगा इसका फीदबाक हमें कॉमन सेक्शन में देना ना भूले